Welcome friend, Tony Ka aquarium में बहुत बहुत स्वागत है। हाय। तो देखिए आज मैं जो ये Pond दिखा रहा हूँ ये फ़िश Pond है दोस्तों, जिसमें मैं गप्पी और Molly का ब्रीड करवाऊंगा, इसीलिए ये Pond को बनाया है। तो देख सकते हैं कितना खूबसूरत Pond है, मैं सामने से दिखाता हूँ आप लोगों को। इस तरीके के Pond आप घर पे फ्री में बना सकते हैं। अगर एक्वेरियम नहीं है तो आप इस तरीके का Pond में मछली पाल सकते हैं, वो भी कलरफुल मछलियाँ। तो ये Pond आप लोगों को कैसा लगा कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए आज बातें ना बढ़ा के मैं इसे बनाना सिखाता हूँ आपको। तो सबसे पहले आपको फ्रूट कैरेट लेना है, ये मार्केट में आपको चालीस रुपये का मिल जाएंगे। तो ये फ्रूट कैरेट में आज मैं आपको मछली पालना सिखाऊंगा। तो चलिए सबसे पहले इसे बनाना सीख लीजिए। बनाते कैसे है इसे वो मैं दिखाता हूँ। सबसे पहले आपको पॉलीथीन लेना है एक, और एक सेलो टेप और एक कैंची लेना है दोस्तों। तो अब इन पॉलीथीन को आपको अच्छे से खोल लेना है। ये डबल पॉलीथीन है दोस्तों, ये फटेगा नहीं, एकदम प्योर नायलॉन का है। तो अब इसे आपको बीच में अच्छे से सेट करना है। देखिए आप अपने अच्छे से सेट करना है, किस तरीके से कर रहा हूँ उसी तरीके से आपको भी सेट करना है। देखिए इसी तरीके से बैठा के पहले सेट कर लेना है अच्छे से। देखिए अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल देता हूँ ताकि नीचे जो पीवीसी पॉलीथीन है वो बैठ जाए अच्छे से और आपको काम करने में सहूलियत हो। तो अब इसे मैं किनारे से बांध लेता हूँ ताकि हिले ना और पीवीसी जो पन्नी है वो इधर उधर ना हो। तो देखिए मैंने किस तरीके से बांधा है उसी तरीके से बांध लेना है आपको। और किनारे किनारे जो एक्स्ट्रा पॉलीथीन बचा हुआ है उसे आपको साटना है। देखिए मैं सेलो टेप से किस तरीके से साट रहा हूँ, इसी तरीके से आपको साट लेना है दोस्तों। देखिए मैं स्टेप बाय स्टेप दिखा रहा हूँ, आप पूरा वीडियो को अच्छे से देखें, आपको पूरा समझ में आ जाएगा कि खूबसूरत Pond मैं कैसे बनाता हूँ। तो चलिए अब सूखे कपड़े से मैं इसे पोंछ लेता हूँ। पानी को मैंने निकाल लिया है। सूखे कपड़े से पोंछने का मतलब यही है कि सेलो टेप आपका अच्छे से अंदर भी चिपक जाएगा। तो ये जो किनारे जो गैपिंग देख रहे हैं उसमें मछली फंस सकते हैं दोस्तों, आपके छोटे-छोटे फ्राई उसमें घुस सकते हैं, तो उससे आपके मछली मर सकते हैं। इसीलिए मैंने पहले बता दिया दोस्तों कि अंदर आपको सेलो टेप मारना है। देखिए जो गैपिंग है उसको पूरा करना है। ये देखिए मैं धीरे-धीरे से पूरा गैपिंग को सेलो टेप मार रहा हूँ, जिस तरीके से उसी तरीके से आप लोगों को भी मारना है। ये Tony Ka Aquarium है दोस्तों। मैं हर चीज़ एक्वेरियम से रिलेटिव जितने भी मछली के वीडियो, मछली के खाने, मछली से अंडे लेना, वीडियो वीडियो जो कलरफुल वीडियो जो आप लोग पालते हैं घर में, उसे अंडे लेना सिखाया हूँ, मेरे वीडियो में जाके देख सकते हैं। उसे आप एक्वेरियम में अंडे कैसे लें, उससे ब्रीड कैसे करवाएं, पूरी वीडियो दिया हुआ है मेरा, आप जाके मेरे चैनल में देख सकते हैं। इससे बड़ा Pond भी मैंने बनाना सिखाया, आप मेरे चैनल में जाके देख सकते हैं। तो चलिए अब इसे मैं सेट कर लेता हूँ यहाँ पे। तो देखिए ये Pond बन के मेरा रेडी हो चुका है दोस्तों। अब इसमें मैं पानी डाल दूंगा दोस्तों। ये मेरा बड़ा वाला जो Pond है, थर्माकोल Pond, उसे बनाना सिखाया, आप जाके देख सकते हैं। मैं उसी से एक बाल्टी पानी निकाल लिया था ताकि जो मछली मैं उससे निकालूंगा वो यहाँ आके एक ही टेम्परेचर में मैनेज हो जाए दोस्तों। तो देखिए मैंने इसे फिर भी एक दिन के लिए छोड़ दूंगा। तो सबसे पहले एंटी क्लोरीन को डालना है आपको। देखिए मैंने डाल दिया है किस तरीके से। मैंने दो तरह का इसमें एंटी क्लोरीन डाला है, एक एंटी क्लोरीन है और एंटी ईच है दोस्तों। तो दोनों को पानी में इसलिए डाला कि मैंने जो पौधे ऐड कर रहा हूँ उसमें अगर कोई फंगस रहेगा तो आपकी मछली में नहीं आएंगे वो फंगस। तो ये पौधे जो देख रहे हैं इसे मैंने बनाना सिखाया है। जब बड़े वाले Pond बनाया था मैंने थर्माकोल Pond, उसमें मैंने ये पौधे बनाना सिखाया, आप जाके देख सकते हो। और बड़ा वाला जो थर्माकोल Pond है उसमें ढेर सारे मछली पाल सकते हैं आप, उसे भी आप देख सकते हैं, मेरे वीडियो में दिया हुआ है। आप बोलिएगा तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा ज़रूर। और ये देखिए कुछ मैं सामान ऐड कर देता हूँ मिट्टी के, और ये सौ पीस है थोड़ा सा, तो इसमें आपका जो हाइडिंग प्लेस बन जाएगा दोस्तों। इसमें मौली गप्पी आ सकते हैं, नीचे बैठ सकते हैं, नुक सकते हैं, उसमें छिप सकते हैं। और ये जो देख रहे हैं ये वाटर कैबेज है, मैंने बड़े बड़े Pond से ले लिया है कुछ वाटर कैबेज। और ये देखिए ये मेरा बड़ा Pond है। तो इसे अगर आपको बनाना सीखना है तो आप मेरे वीडियो में जाके देख सकते हैं कि इतना बड़ा Pond कैसे बनाएं। तो चलिए अब मैं इससे कुछ गप्पी और मौली को निकाल लूँगा दोस्तों, क्योंकि मैंने जो Pond बनाया है वो ब्रीडिंग सेटअप Pond बनाया है दोस्तों। उसमें मैं मौली और गप्पी को ब्रीड करवाऊँगा, उससे जो बच्चे आएंगे कौन से कलर में आएंगे, किस तरीके के आएंगे, पूरा वीडियो आपको मिलेगा। बहुत जल्द लॉन्ग वीडियो में डाल दूंगा, अभी उसका शॉर्ट वीडियो डाला है, जाके देख सकते हैं। और ये कलर देख सकते हैं, रेड Molly लाया है मैंने, और इसमें मैंने बड़े Pond में छोड़ के रखा था। जब ब्रीडिंग सेटअप मैं बना लिया हूँ तो मैं अब उसमें सभी गप्पी और Molly को मैं डाल दूंगा। और बहुत जल्द इसका पूरा वीडियो आपको मिलेगा कि रेड गप्पी और Molly को जो ब्रीड करवाऊंगा उसे कैसे करवाऊंगा, किस तरीके से करवाऊंगा। ये देखिए एक दिन बाद का रिजल्ट दोस्तों, इसमें सूखे पत्ते गिर गए थे दोस्तों, मैंने एक दिन के लिए सेट होने के लिए छोड़ दिया था।
अब इसमें मैं मछली ऐड करूँगा। तो चलिए, ये भी एक्वेरियम का ही पानी है तो इसे रेस्ट करने का कोई ज़रूरत नहीं है। मैं डायरेक्ट इसमें छोड़ दिया मछलियों को। देखिए, सभी एक्वेरियम से लाके उसी पानी में मैंने छोड़ दिया। पहले भी उसी पानी को डाला था मैंने, एक दिन के लिए रेस्ट में छोड़ दिया था। ये देखिए, एक दिन बाद का रिज़ल्ट है दोस्तों। एक दिन बाद देखिए मेरे मछली कितना हैप्पी है। तो ये Pond और ये मछलियाँ आप लोगों को कैसा लगा कमेंट ज़रूर कीजिएगा।
और एक लाइक का बटन ज़रूर दबा दीजिएगा दोस्तों, इससे मोटिवेट मिलता है।